इंडॉर के देपालपुर में उस वक्त जन हुजूम एक जगह उम्रा जब भैसों के युद्ध में एक दूसरे को जमकर भैसे सीग मा रहे थे बेकमा रोड सित खदान पर बीज भैसों की जमकर लडाई हुए इस लडाई को देखने के लिए सैक्रों की संख्या में लोग खदान पर पहुँचे थे जहां ग्रामीनों ने आयोजन का जमकर आनंद लिया जानकारी के मुताबिक दोपहर बारा बजे के लगभख शुरू हुई भैसों की लडाई शाम चार बजे तक चली गमसान लडाई में कई भैसों ने एक दूसरे को बुधी तरह घायल कर दिया कई भैसों ने एक दूसरे से सींग तकरा कर मुकाबला शुरू किया पशु मालिक अपने अपने भैसों को जीतने के लिए आवाज लगाते रहे लडाई के दौरान गुसाए भैसे दर्शकु की ओर भागे इससे वहाँ कई बार भगदर जैसी इस्थिती भी बनी हाला कि इस लडाई और भगदर में किसी को कोई चोग नहीं आई है वहीं इन पहारों की लडाई को शांती प्रिये तरीके से देखने के लिए नगर के ठाकुर राजेनर सोलंकी ने अपील की संचालन दिली फेर ने किया इस अफसर पर पूर्व नगर पंचैत अध्यक्ष संतोष ठाकुर सांसित प्रितिनीधी अजय अहूजा जिला कॉंग्रेस सचेफ फारुक मंसूरी भारत गौर मोहन ठाकुर अमर सिंग खत्री आदी मौजूद थे